हेलो दोस्तों, study every time YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं आपके लिए यूपी पुलिस और उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती को लेकर के बहुत बड़ी अपडेट यानी फाइनल कट ऑफ लेकर के आया हूँ। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर अभी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे आने वाले नेक्स्ट वीडियो आपको study every time चैनल के द्वारा मिल सके, क्योंकि यहाँ यहाँ पर आपको सत्य और सटीकता के साथ जानकारी दी जाती है। दोस्तों वीडियो को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों में जितने भी व्हाट्सअप फेसबुक ग्रुप ग्रुप हों उन सभी पर शेयर करना, क्योंकि हम आपके लिए पल पल की अपडेट लाते रहते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती को फाइनल कट ऑफ आपकी इतने जा, जाने वाली है, यही निकलेगी सत्य और सटीकता के साथ जो हम बताएंगे। डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर नंबर वाले उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती में वर्दी पहनेंगे। इस बार पक्का कंफर्म हो चुका है। 140 नंबर वालों का क्या होगा वो भी इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर स्किप कर दोगे तो आपकी कुछ समझ में आने वाला नहीं है, क्योंकि कोई भी महत्वपूर्ण बिंदु या कोई भी बात छूट सकती है। फिर हमें कमेंट बॉक्स में पूछोगे कि सर हमारा हम हमने हमारी कुछ समझ में नहीं आपने क्या बताया। तो वीडियो को लास्ट तक देखा करें, उसके बाद ही कमेंट किया करें। टेंशन ना लो, इस बार सभी का इस भर्ती के अंदर सिलेक्शन होने वाला है, क्योंकि ये भर्ती उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ बहुत बड़ा मेला है। तो दोस्तों अगर इतने नंबर बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन इस बार पक्का हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर पिचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन यहाँ पर सही हैं, तो उनका इस बार सिलेक्शन पक्का हंड्रेड परसेंट होने वाला है, और वो भी फर्स्ट मेरिट के अंदर। फर्स्ट मेरिट के अंदर क्यों? क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव काट कर बिल्कुल एक्चुअली क्वेश्चन यहाँ पर पचहत्तर से अस्सी सही होने चाहिए, उससे ज़्यादा आपके गलत बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। ये आप बिल्कुल लिख लेना, पचहत्तर से अस्सी क्वेश्चन यहाँ पर जिस बच्चे के सही हैं नेगेटिव काट कर, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन आपका देखने को मिलेगा, तो आपका इस बार हंड्रेड परसेंट उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती के अंदर फर्स्ट मेरिट के अंदर होने पूरे पूरे चांसेस बन जाएंगे, क्योंकि इस बार मेरिट बहुत ही ज़्यादा कम जाने वाली है। अब दूसरा क्वेश्चन ये है, क्या ये एडमिट कार्ड सही है? काफ़ी बच्चों के कमेंट बॉक्स में यही सवाल सबसे ज़्यादा पूछा रहा जा रहा है, क्या सर ये जो एडमिट कार्ड निकले हैं ये क्या सही हैं? तो दोस्तों हम आपके लिए बता देना चाहते हैं कि आपने देखा होगा उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती का जो एडमिट कार्ड मार्च के महीने में, यानी सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को पेपर होने के बाद मार्च के महीने में आपका एडमिट कार्ड जारी हुआ था। आपका जब एडमिट कार्ड जारी हुआ था वहाँ पर बहुत सारे बच्चों का ये एडमिट कार्ड निकला था। और दोस्तों जब वो एडमिट कार्ड निकला था तो वहाँ पर ना तो कोई भी डेट मेंशन की गई थी, ना ही कोई जहाँ पर DVPFT होना उसका कोई भी डेट मेंशन की गई थी, बस आपका फ़ोटो और चार कॉलम वहाँ पर लिखे आ रहे थे और वहाँ पर वो कॉलम सभी ब्लैंक थे, चूँकि उस वहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ था। फर्स्ट नंबर वो तुम्हारा एडमिट कार्ड जारी हुआ था। अब बात करते हैं सेकंड नंबर की। सेकंड नंबर एडमिट कार्ड आपका हमने अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दिखाया, क्योंकि आपके अब तक तीन बार एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। तो ये अपने आप में सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर तीन तीन बार एडमिट कार्ड जारी हुए हैं, कुछ बच्चे तो इन्हें फेक बता रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सोचने वाली बात है, खुद ही अपने दिमाग से सोचिए कि तीन तीन बार एडमिट कार्ड जारी होना, आपसे पहले कभी आपने किसी भर्ती के अंदर एक बार भी एडमिट कार्ड अगर जारी हो जाए तो वो भी बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है। तो आपके लिए तो सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि आपका एडमिट कार्ड तीन तीन बार जारी किया गया है। और ये बताइए कि आपका डाटा किसी और के पास है, किसी और भर्ती के पास है, डाटा सिर्फ और सिर्फ आपका यूपी पुलिस के भर्ती बोर्ड यानी उसी के पास है और किसी के अन्यथा किसी के पास आपका डाटा नहीं है। तो दोस्तों मुझे आप बता दो कि आपसे पहले किसी भी भर्ती बोर्ड ने या एसएससी ने या यूपीएससी ने या यूपीएसएससी ट्रिपल एससी ने कुछ भी ने अगर आज तक के रिकॉर्ड में अगर एडमिट कार्ड पहले जारी किया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना। तो दोस्तों जिन बच्चों का यहाँ पर एडमिट कार्ड शो हुआ था मार्च के अंदर और अभी भी शो हुआ था और यहाँ पर DVPFT का डेट मेंशन हुई थी, तो मैं उनको क्लियर कर देना चाहता हूँ। यहाँ पर अगर इन बच्चों के इतने नंबर बढ़ रहे हैं तो उनका नंबर इस बार भर्ती में श्योर है, ये लिख लेना। और मैं आपको बता रहा हूँ सत्य और सटीकता के साथ, क्योंकि ये सबसे बड़ा क्वेश्चन बन चुका है, क्या एडमिट कार्ड सही है, सही है क्या दोबारा आएंगे। तो दोस्तों एडमिट कार्ड आपके द्वारा आएंगे। और काफ़ी बच्चे ये पूछते हैं कि सर हमें ये बताइए कि जिन बच्चों के एडमिट कार्ड खुले कितने रजिस्ट्रेशन नंबर से खुले थे और किन किन के खुले थे। तो मैंने बार बार आपको बताया है कि जहां पर जिन बच्चों के एक हज़ार नंबर से रजिस्ट्रेशन शुरू थे और दस हज़ार वाले बच्चों रजिस्ट्रेशन नंबर शुरू हुआ था, उन्हीं बच्चों का यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एडमिट कार्ड शुरू हुआ था। यहाँ पर फोर ने जिनका शुरू था या दस नंबर वाले दस से शुरू था, उनका कोई भी एडमिट कार्ड यहाँ पर शुरू नहीं हुआ। तो दोस्तों आपकी समझ में आ चुका होगा, क्योंकि हमने आपके लिए बार बार बताया है कि जहाँ पर जिन बच्चों का एडमिट कार्ड शुरू हुआ था, इतने नंबर से रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ था, उन्हीं बच्चों का यहाँ पर बस साठ हज़ार बच्चों का यहाँ पर डाटा लीक हुआ था। तो दोस्तों चिंता करने कोई वाली बात नहीं है, जिन बच्चों का एडमिट कार्ड यहाँ पर आया है उनका सिलेक्शन यहाँ पर श्योर है। अगर इतने क्वेश्चन यहाँ पर बन रहे हैं नेगेटिव कार्ड पीट करके, तभी आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, क्योंकि आप देख लेना अगर इतने सही हैं तो आपके लिए नॉर्मलाइजेशन मिलने की बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा चांसेस बन जाएंगे। क्योंकि दोस्तों इस बार आपकी कम से कम दो मेरिट लगने वाली हैं और आपने देखा होगा उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती के अंदर भर्ती बोर्ड ने नोटिस चार तारीख को जारी कर दिया था और उसमें लिखा था कि आपका चार तारीख को कंपनी का चयन कर लिया जाएगा। वहाँ पर भर्ती बोर्ड एक लाख यानी एक लाख बच्चों को यहाँ पर बुला रहा है और एक लाख बुलाने के बाद भी कम से कम यानी दो गुना बच्चों को यहाँ पर क्वालिफाई करेगा। तो दोस्तों दो गुना बच्चों को क्वालिफाई करने के बाद भी कम से कम बच्चे की यहाँ पर अपसेंट हो जाते हैं। कम से कम आप 50 परसेंट मान लीजिए बच्चे अपसेंट हो जाते हैं, कहीं पर उनका सिलेक्शन हो चुका है। कम से कम नौ महीने के अंदर बहुत सारी वैकेंसी निकली थी और उन्हीं वैकेंसी के अंदर जिन बच्चों ने यहाँ पर पेपर दिया था उन बच्चों का बहुत सारों का सिलेक्शन हो चुका होगा और वो ट्रेनिंग छोड़ के उनको ना तो कोई छुट्टी मिलेगी ना ही वो ट्रेनिंग छोड़ के आ सकते हैं क्योंकि उनकी जॉब लग चुकी है। तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ सबसे बड़ा कारण ये रहेगा कि दोबारा मेरिट में कम से कम एक लाख तो भर्ती बोर्ड बुलाएगा, उसके बाद पैंतीस हज़ार छात्रों को बुलाएगा, वो भी कम से कम दो गुना बच्चों को दोबारा से फिर से पास करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जिन बच्चों के 140 नंबर हैं तो वो भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनका नंबर सेकंड मेरिट में, सेकंड मेरिट के अंदर आने के पूरे पूरे चांस बन जाएंगे। अब बात करते हैं फीमेल कैटेगरी की। अगर फीमेल कैटेगरी में भी कम से कम सत्तर यहाँ पर क्वेश्चन सही है, ऑल कैटेगरीज में बात कर रहा हूँ, तो उनके भी यहाँ पर बहुत सारे चांस बन जाएंगे सेकंड मेरिट में भी आने के। और यहाँ पर अगर ज़्यादा से ज़्यादा पचहत्तर क्वेश्चन सही है तो उनका तो चांस पर फर्स्ट मेरिट में आने से कोई भी नहीं रोक सकता है। यहाँ पर आप नोट करके लिख लेना क्योंकि हम आपके लिए सत्य और सटीकता के साथ जानकारी देंगे। अगर आपको लगता है कि सर यहाँ पर हेल्पफुल जानकारी देते हैं सही और सटीकता के साथ, तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बराबर में बेल आइकन का प्रेस है उसको दबा लें जिससे आने वाली हमारी नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके, क्योंकि हम आपको जो भी अपडेट होती है सबसे पहले प्रोवाइड कराते हैं। जो भी कमेंट बॉक्स के अंदर हमारे क्वेश्चन आते हैं बच्चों के, वो हम उनका रिप्लाई वीडियो के माध्यम से दे देते हैं और उनका रिप्लाई भी देते हैं। तो दोस्तों आपकी समझ में आ चुका होगा, आपका नंबर इस बार हंड्रेड परसेंट इतने क्वेश्चन यहाँ पर सही बन रहे हैं तो नंबर आपका आने वाला पक्का है। अब यहाँ पर आप कट ऑफ देख सकते हैं, जो हमने यहाँ पर कट ऑफ बनाई है, एक लाख पास होने के बाद आपकी कट ऑफ ये रहने वाली है सत्य और सटीकता के साथ। हमने ये आपके लिए कट ऑफ बनाई, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ, यहाँ पर आपके नंबर यहाँ पर बन रहे हैं, तो वो भी यहाँ पर बिल्कुल श्योर अपना नंबर इतना उनका सेफ स्कोर है, क्योंकि सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। अगर जनरल कैटेगरी के अंदर बयासी क्वेश्चन से लेकर के पचासी क्वेश्चन यहाँ पर सही बन रहे हैं तो वो अपना सिलेक्शन इस बार पक्का शामिल है। बस और बस अपना फिजिकल पे ध्यान दें। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी के अंदर अगर अस्सी क्वेश्चन यहाँ पर अस्सी क्वेश्चन से लेकर के तिरासी क्वेश्चन तक बच्चों के किसी के बन रहे हैं तो वो भी अपना नंबर इस बार पक्का समझें, क्योंकि उनके नंबर यहाँ पर बिल्कुल सेफ हैं। अब बात करते हैं एससी कैटेगरी की। अगर S T S C category के अंदर यहाँ पर पिचहत्तर क्वेश्चन से लेकर के उनासी क्वेश्चन यहाँ पर सही हैं, यानी मैं यहाँ पर एसटी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, यहाँ मिस्टेक हो गई है, यह है एससी और यह है एसटी। अगर एसटी कैटेगरी के अंदर पिचहत्तर से उनासी क्वेश्चन यहाँ पर सही हैं तो उनका भी नंबर पक्का श्योर आने वाला है। और एससी कैटेगरी के अंदर यहाँ पर अठहत्तर क्वेश्चन से लेकर के इक्यासी क्वेश्चन जिस बच्चे के बढ़ रहे हैं वो भी नेगेटिव काट करके विदाउट नॉर्मलाइजेशन के ये इतने क्वेश्चन आपके होने चाहिए, तभी आपका सिलेक्शन पक्का होगा और नहीं आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। इतने क्वेश्चन आपके होने चाहिए। अब बात करें फीबी के फीमेल कैटेगरी की, जिस भी गर्ल्स यानी फीमेल में पैंसठ क्वेश्चन से लेकर के सत्तर क्वेश्चन यहाँ पर सही बने तो उनका भी सिलेक्शन इस बार पक्का होने वाला है, क्योंकि हमने आपके लिए बता दिया एक लाख बच्चों को पास होने के बाद कट ऑफ आपकी यही रहेगी, क्योंकि भर्ती वो दो गुना बच्चों को यहाँ पर पास करने वाला है और ये भर्ती बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि आपके डी और पी एफ टी नवंबर में शुरू आपके हो जाएंगे और आपका रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है। जो कोई भी अपडेट होगी सबसे पहले हम study every time YouTube channel के माध्यम से आपको अपडेट प्रोवाइड कराएंगे, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, क्योंकि इस बार सभी का सिलेक्शन होने वाला है, क्योंकि इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाले बच्चे बच्चे जो है वो ट्रेनिंग कर रहे हैं। जो अठारह हज़ार कैंडिडेट्स पीएससी वाले हैं, जो अठारह हज़ार अठारह हज़ार कैंडिडेट्स जो पीएससी वाले हैं वो ट्रेनिंग के लिए जाने वाले हैं। तो दोस्तों चिंता ना करें, आप बस अपनी रनिंग पर तैयारी करते रहें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.